आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैनिपुलेट होने से बचें, ठीक है ना। तो मैं आज आपको कुछ 10 बेसिकली यहाँ पे ट्रिक्स बताऊंगा, चीज़ें बताऊंगा कि आखिरकार क्या होता है Manipulation, psychology of Manipulation क्या है। बता दूं कि हमने डार्क साइकोलॉजी का कोर्स बनाया है, हमने बहुत सारे साइकोलॉजी के कोर्स बनाए, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का शानदार कोर्स सिर्फ ढाई सौ रुपये का, पचास किताबों का रिव्यू, पच्चीस लेक्चर्स। आप ये समझिए कि एक लेक्चर डेढ़ से दो घंटे का, ये एक वरदान है। तो आप इसको अवेल कर सकते हैं, हमारे ऐप को डाउनलोड करें, नहीं तो वेबसाइट विजिट करें। और फिलहाल अभी हमारा आंसर राइटिंग का शानदार यूपीएससी का कोर्स चल रहा है सिर्फ छः सौ रुपये का, तो इसको भी आपकी आंसर राइटिंग और परफेक्ट हो जाएगी। तो पहली चीज़ क्या है, फर्स्ट थिंग, इग्नोरेंस। एक बहुत ही खतरनाक मैनिपुलेटिव टेक्निक। कहेंगे सर इसका मतलब क्या है? इग्नोरेंस मतलब क्या होता है कि देखिए ये क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए ये कांड कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद इनको इनको पता ही नहीं कि अरे मुझे तो पता ही नहीं था ये हो गया। They will never ever take responsibility. अगर आप इनको ब्लेम करने की कोशिश करेंगे ना तो ये बोलेंगे मुझे नहीं पता था यार, मुझे नहीं पता था, मैं दूर हूं इससे। अब ये बहुत जबरदस्त Manipulation टेक्निक होती है। कैसे? मान लीजिए कि कोई इंसिडेंट इनकी वजह से हुआ, ये इसमें शामिल है, ये पीछे हट गए, आपको ये कन्विंस कर ले गए कि मुझे नहीं पता था। जहां ये वर्ड आता ना मुझे नहीं पता था, वहां पे आप रिलैक्स हो जाते हो कि चलो भाई ये बंदा तो शामिल नहीं था। वैसे भी जो हमारे लव्ड वंस होते हैं, हम चाहते हैं कि वो इन चीजों में, गलत चीजों में शामिल ना हो जो हमारे खिलाफ हो रही हैं। लेकिन हर एक चीज पता है, हर एक चीज पता है। अगर ये कुछ भी गलत करें, इनके बिहेवियर को टोकिए। एक बार हो गया, दो बार नहीं होना है। याद रखिएगा कि दूसरी बार ये लोग कभी सुधरते नहीं है, ये बार बार वही चीजें करते हैं। आप अगर इनको करने देंगे तो आपकी जिंदगी झंड हो जाएगी। तो इनके बेवकूफी, इनके इग्नोरेंस में मत आए। ये जो कहते हैं कि नहीं नहीं हम तो इग्नोर्ड हैं, हमको पता नहीं था कैसे हो गया ये सारी चीजें, we were not aware of that, stop playing dumb. सीधा सीधा बोले कि ये मुझे मत समझाओ, ये तुम्हारी वजह से हुआ है और इसको ठीक करो, वरना अगली बार से सही नहीं होगा। ये जरूरी है, थोड़ा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा आपको। अगली जो चीज है ये है फाइनेंशियल अब्यूज। एक बहुत ही अगेन फाइनेंशियल अब्यूज, ये मैंने अभी वाइफ्स में काफी देखा है, ठीक है। आ, जैसे जो हस्बैंड है अगर वो कमा रहे हैं, तेरा पैसा तेरा पैसा नहीं, तेरा पैसा मेरा पैसा और मेरा पैसा मेरा पैसा, ये आपकी फाइनेंस में से कंट्रोल करते हैं। और मुझे नहीं पता, ये देखिए दोनों साइड में ही होता है, बट लड़कियों में ये ज़्यादा मैंने देखी है कि वो आपके फाइनेंसेस को कंट्रोल करना चाहती है, ठीक है। इनफैक्ट बीवियों में मेरे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो मियाँ बीवी दोनों कमाते हैं, बट जो वाइफ है वो पैसा नहीं देती है और हस्बैंड का सारा पैसा ले लेती है। ये बहुत गलत है। दो जिसमें एक जान वाला कंसेप्ट है। पैसा एक एंटिटी है, रिसोर्स एक एंटिटी है, आपको दोनों को दोनों को साथ मिलकर चलाना पड़ेगा। जहां ये बात आ जाती है वहां पे इसका मतलब कुछ तो गड़बड़ है। आप हमको पैसा नहीं दे रहे हो, हम तो आपके लिए इतना पैसा दे रहे हैं, कर रहे हैं, नहीं हाँ चलो कमा नहीं रहे हो तो अलग बात है, लेकिन जब कमा रहे हो तो दोनों को साथ में ही लेके चलना है। तो ये एक भयानक Manipulation है, आप नहीं कर सकते ये। आदमियों को हमेशा एक प्रोवाइडर्स की तरह देखा जाता है, ठीक है, लेकिन अगर औरतें भी कमा रही हैं तो वो भी प्रोवाइडर्स ही हैं। अब अपना पैसा है जो वो नहीं खर्च कर रही है या आपके पैसे पे कंट्रोल कर रही है, चलो वो कमा रही रही है नहीं रही है वो अलग बात है, लेकिन चलिए आदमी भी अगर आपके पैसे पे, अगर औरत के पैसे पे कंट्रोल कर रहा है, कई बार कुछ लड़के भी हैं वो कमाते नहीं, उनकी जो गर्लफ्रेंड्स है या बीवियां हैं वो कमाते हैं तो उसके पैसे पे कंट्रोल कर रहे हैं। गरीबों में काफी ज्यादा देखने को मिलता है कि बीवी कमा के लाती है और पति सारा पैसा जो है वो ले लेता है। तो ये बहुत ही डेंजरस चीज है, ये भयानक फाइनेंशियल Manipulation है। करना क्या है, मदद मांगिए, सीक हेल्प, लोगों से मदद लीजिए जो आपके चाहने वाले हैं। दूसरा, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस बनिए, चाहे जो भी हो जाए, ठीक है ना, खुद कमाइए। और अगर आप दोनों रिलेशनशिप में हैं, रिलेशनशिप की बात अलग हो गई, लेकिन अगर आप दोनों की शादी हो गई है तो आप ये समझिए कि आपका पैसा हम हमारा पैसा है, हमारा पैसा हमारा पैसा, आपका पैसा भी हमारा पैसा, तो साथ में मिलके भाई ये काम करना है। पैसा मतलब ये चालाकी करना ये शायद सही नहीं है। उसके बाद अगेन प्लेइंग द विक्टिम, ये मैंने बहुत ज्यादा देखा है। प्लेइंग द विक्टिम ये सबसे घटिया सबसे बेकार चीज होती है। मैं इतने लोगों से मिल चुका हूं, उनको विक्टिम विक्टिम खेलने में मजा आता है। वो अपनी सिचुएशन को सुधारने के लिए कोई चीज नहीं करते, उनको अच्छा लगता है अपनी स्टोरी बताना। एक तरफ वो आपको अपनी दयनीय स्टोरी बताएंगे, दूसरी तरफ सोशल मीडिया पे ऐसी कहानियां डालेंगे, ऐसी फोटोज डालेंगे। भाई अगर आपकी प्रॉब्लम है, मैं वो नहीं कह रहा हूं, हर किसी को खुश रहने का अधिकार है, लेकिन अगर आप सोच के देखिए कि किसी इंसान को इतनी ज्यादा दिक्कत है तो वो अपनी सिचुएशन को पहले सुधारेगा। मैं अगर परेशान हूं तो मेरे मन में आएगा ही नहीं कि मैं ये फोटो डाल दूं, वो फोटो डाल दूं, या ऐसा सोशल मीडिया पे दिखा दूं, ये तो बेवकूफी है। लेकिन ऐसे बहुत सारे, उनको अपनी सिचुएशन से कोई मतलब ही नहीं है, उनको अच्छा लगता है विक्टिम खेलना। और आपको बता दूं ये लोग इतने डेंजरस होते हैं, इतनी गजब तरीके से आपको मैनिपुलेट करेंगे ना कि आप इनके लिए कुछ भी कर देंगे।
आप इनके लिए कुछ भी कर देंगे क्योंकि भाई इमोशनल है, लोग कनेक्ट हो जाते हैं एक दूसरे से, सारा मतलब एवरीथिंग, आपके अपनी एनर्जी, अपनी everything you will give to them. और बाद में आपको पता चलेगा हमारा तो कट गया लंबा वाला, जो हमारे साथ है वो तो सबके साथ है, जो हमको बताया जा रहा है वो सबको बताया जा रहा है। अब क्या करें, पैसे भी गए, टाइम भी गया, प्यार भी गया और कुछ मिला भी नहीं बदले में। यही है, ये बड़ी डेंजरस टेक्निक होती है। अगर ऐसा मान लीजिए है तो देखिए, आप ऐसा नहीं कि अगर कोई आपको अपनी कहानी बता रहा है, दर्द भरी कहानी बता रहा है, तो आप एम्पैथी दिखाइए, आप उनको समझाइए। कई बार क्या होता है कि ये विक्टिम इसलिए भी हो जाता है, जैसे मान लीजिए कि आपने इनको कन्फ्रंट किया, जिनको पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स होते हैं, नार्सिसिस्टिक या बाकी, अगर आपने इनको कन्फ्रंट किया तो ये क्या करेंगे, ये विक्टिम खेलने लगेंगे नहीं मेरी गलती है ही नहीं, तुम तो हमेशा से मुझे दबाते आए हो, यही होता आया मेरे साथ। ये दूसरी तरीके का विक्टिम कार्ड होता है कि यही होता आया है बचपन में मेरे माता पिता ने दबा, तुम ये कर रहे हो, तो आप डर जाते हो, आप बैकफुट पे आ जाते हो कि अरे बाप रे, डिफेंसिव मोड पे आ जाते हो। पहले ऑफेंसिव, अब डिफेंसिव मोड पे आ गए कि भाई मुझे कुछ नहीं बोलना है। पर आप समझो कि ये बेवकूफ़ी है, आपकी जो गलत है वो गलत है, it is as simple as that. जो सही है वो सही है, गलत बातों पे थोड़ी ना हम इसको हामी भर सकते हैं। तो ये चीजें आपको समझनी पड़ेंगी कि जो विक्टिम कार्ड वाला Manipulation होता है ना, बहुत चलता है और ये बहुत ही सक्सेसफुल है, आसानी से किसी को मैनिपुलेट किया जा सकता है। तो एम्पैथी दिखाइए, अगर कोई दर्द भरी कहानी सुना रहा है, मदद करिए, लेकिन प्रेशर में मत मदद करिए। ये नहीं कि मेरे ऊपर प्रेशर है। एक मेरा दोस्त है, उसने जबरदस्ती प्रेशर में शादी कर ली और उसकी शादी अब दो साल बाद डाइवोर्स हो गया। उसका क्या करे वो, भयानक विक्टिम कार्ड खेल, नहीं ये हो गया वो हो गया, तुमने ये किया वो किया, तो ये चीज है। तो याद रखिए। और हाँ, एक चीज और कि what they expect कि आप इनके हमेशा हेल्प करें, हेल्प एवरी टाइम, है ना। और ये थोड़ी ना होता है कि you are not obligated to help them every time. जब हमारे बस में होगा तब हम हेल्प करेंगे, लेकिन ये लोग इसी तरीके से आपको मैनिपुलेट करेंगे कि नहीं यार मदद करो यार, मैं यहाँ पे फंसी हुई हूँ या मेरे पास इतना पैसा है, मुझे मदद चाहिए। तो ऐसे लोगों से दूर रहे थोड़ा सा, या फिर स्ट्रिक्ट रहे, दूर तो नहीं लेकिन स्ट्रिक्ट रहे थोड़ा सा इन चीज़ों में। आप उनको अच्छी एडवाइस देखिए, अगर आपको प्रॉब्लम है समझाएं कि भाई देखिए चीज़ें ठीक है, क्योंकि लोग समझदार होते हैं, है ना। उसके बाद आता है गिल्ट ट्रिप। बाप रे, एक और खतरनाक चीज गिल्ट ट्रिपिंग। गिल्ट ट्रिपिंग भी बहुत यूज किया जाता है। अब गिल्ट ट्रिपिंग क्या होता है, आपको एक तरीके से नीचा दिखाना, आपको गिल्ट में डालना। कोई आपने कभी गलती कर दी होगी, जैसे कि मेरा एक दोस्त था, वो मतलब उसकी गर्लफ्रेंड थी, तो एक बार उसने गिफ्ट नहीं दिया, ठीक है, नहीं वो हो पाया, एमएससी में था। अब भाई वो लगातार वो उसी को रिमाइंड कराए, कुछ अच्छा करने जाए तो उसको रिमाइंड कराए, कुछ ना कर पाए तो उसको रिमाइंड कराया जाए। वो बेचारा परेशान हो गया कि मैं करूँ तो करूँ क्या। अगर आपने किसी के ऊपर एहसान किया है, या मान लीजिए मतलब किसी ने आपके ऊपर एहसान किया है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप जीवन भर उसके गुलाम हो जाओगे। लेकिन ये करवाते हैं, आपकी मिस्टेक्स को बार बार याद दिलाया जाता है और आप गुलाम, ये एक बहुत जबरदस्त भारत, ब्रिटिशर ने भारत को ऐसे गुलाम बनाया गिल्ट ट्रिपिंग करके कि तुम, और ऐसे ही जो साहूकार होते थे ना ऐसे ही गुलाम बनाते कि तुम्हारे पिताजी ने हमारे यहाँ काम किया, तुम भी हमारे क्या करोगे, भाई तुम्हारी ऐसी की तैसी, तुम्हारे बाप का राज है, मेरे पिता ने काम किया तो क्या हम भी काम करेंगे, ऐसे ही बोलना चाहिए था, भाड़ में जाबे अपने बेटे से काम करा। तो यही चीज है, तुमको भी यही करना है कि भाई अगर मान लो कि एहसान, देखो पहली बात तो यह है कि बहुत हम शुक्रगुजार हैं, और एक चीज और कि अगर आप ध्यान से देखो तो आप देखोगे ना कि आपने उनके ऊपर बहुत एहसान किए, छोटे छोटे एहसान, हमेशा आप उनके लिए बात करते हो, उनके इमोशनली अवेलेबल रहते हो, कभी बुलाते तो चले जाते, और क्या कर लोगे जो आपके बस में आपने सब किया है, ठीक है। तो आप ये भी समझो कि थोड़ा ध्यान दोगे तो बहुत कुछ किया है आपने, लेकिन वो ऐसा बोलते हैं कि तुमने तो कुछ किया ही नहीं, मैंने तो तुम्हारे लिए इतना किया, तुम हमेशा से ही गलती करते आए हो, तुमने ये मेरे साथ गलती की थी, बार बार उसी गलती को याद दिलाना, इससे आप पूरे गुलाम हो जाते हो। लेकिन इस पिंजरे को, इस कैद खाने से बाहर निकलना है आपको, इस मेंटालिटी से बाहर निकलना है। उनको कन्फ्रंट करिए, बोले कि भैया तुमने किया बहुत अच्छी बात है, थैंक यू सो मच, सब वापस कर दूंगा। कोशिश करिए अगर किसी का आपने पैसा लिया है तो तुरंत वापस कर दे, मतलब जब तुरंत क्या मतलब अगर एहसान के बदले एहसान जो उसने किया है आप उसको वापस लौटा दे, ताकि बोलने के लिए ना रहे। या अगर मान लीजिए कि आपने कोई गलती की है तो गलती सबसे होती है, उन्होंने भी बहुत सारी गलतियां की होंगी। अगर आप देखिए कोई समझदार इंसान होगा तो वो ये चीज़ों को आपको बताएगा ही नहीं। अगर ये बार बार चीज़ें यार, इसका मतलब आपको मैनिपुलेट किया जा रहा है और जाने अनजाने आप मैनिपुलेट हो रहे हो, आपको पता भी नहीं है। तो ये चीज़ है लव बॉम्बिंग। अगला लव बॉम्बिंग, ये क्या होती है? प्यार से, प्यार भरी बातें, इतना प्यार करेंगे, इतना प्यार करेंगे, अफेक्शन, कॉम्प्लीमेंट्स, सारी चीजें मनवा लेंगे। अक्सर होता है, है ना, जैसे लड़के क्या करते हैं, मान लीजिए शादी हो गई है, बैंकॉक जाना है या गोवा जाना है, तो बहुत लव बॉम्बिंग करेंगे, अरे तुमको गोल्ड चाहिए, अरे सोना चाहिए, अरे तुमको यहाँ चलो ले चलते हैं। लड़कियों को कुछ चाहिए होता है तो वो भी ऐसे ही करती हैं। तो बात इतनी सी है कि भयानक अफेक्शन और कॉम्प्लीमेंट्स आपके ऊपर दिखाया जाता है और उससे आपकी बात मनवाई जाती है, ठीक है ना।
और एक वो होता है कि देखो मैं तुम्हारे साथ चल तो लूंगा या लूंगी, लेकिन तुमको मुझे ये करना पड़ेगा मेरे लिए। वो कौन सी पिक्चर थी, प्यार का पंचनामा टू, उसमें नहीं है जो बहुत जिसका पैसा होता है, आईटीएन होता है, जो बंदा इंजीनियर होता है, तो उसकी जो गर्लफ्रेंड होती है वो ऐसे ही लव बॉम्बिंग करती है, है ना। तो यही बता रहे हैं कि बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स आपको दिए जाएंगे और आपसे बोला जाएगा कि यार देखो ऐसा है कि ये करो, मजा आने वाली है, बट अल्टीमेटली आप मैनिपुलेट होगे और आप काम भी करोगे, बट फिर आपको <laughs> एहसास हो गया तो बहुत गड़बड़ हो गई। और इनका लव तभी तक रहता है जब तक इनकी काम पूरा हो जाए। एक बार काम पूरा हो गया फिर आपकी तरफ देखेंगे भी नहीं है। तो सबसे पहले तो चीजें थोड़ी स्लो रखिए, समझिए, ओवर हो रहा है, मतलब एक तरीके से आपको भी नहीं समझ पा रहे कि भाई मेरी इतनी तारीफ क्यों है। जैसे सिद्धू पाजी नहीं कि वो बिना बात के हंस देते हैं, तो कभी-कभी कॉमेडियन को भी नहीं समझ आता कि भाई मैंने ऐसा क्या कर दिया जो इतना हंसी आ गई। तो वही कह रहे कि ऐसा तो है भी नहीं जितना मुझे प्यार दिया जा रहा है या जितनी चीजें मुझे बोली जा रही है, समझ रहे हो। और ये देखिए कि जो उनकी फीलिंग्स है क्या वो नेचुरली डेवलप हुई है कि नहीं, या फिर ऐसी फर्जी भी बात है। अगला जो है वो है नेगेटिव ह्यूमर। नेगेटिव ह्यूमर देखिए ये एक बहुत डेंजरस चीज होती है और ये किसी के सेल्फ कॉन्फिडेंस के लिए बहुत खराब होती है। ये क्या होता है, ये होता ये है कि आपको, आपको टॉन्ट मारे जाते हैं पब्लिकली, आपको ह्यूमिलिएट किया जाता है, आपको क्रिटिसाइज किया जाता है ताकि आप नीचा फील कर सको। ये बहुत खराब चीज होती है, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है कि पब्लिकली हो सकता है या फिर फोन पे हो सकता है, इंडिविजुअली हो सकता है। आप बहुत टैलेंटेड हो, बहुत लोगों का टैलेंट इसलिए खत्म हो जाता है। कितने लोग जबरदस्ती क्रिटिसाइज करते हैं। पहली बात तो अपने आप को पहचानो। तुमने अगर कुछ जीता है, कुछ किया है अपनी जिंदगी में, तुम फर्स्ट आए हो, कोई रिवॉर्ड लिया है, कुछ अच्छा काम किया है, तो उसकी इज्जत करो। अपनी नजरों में तुम्हारी इज्जत होनी चाहिए। कॉन्फिडेंट रहो, स्माइल करो। अगर पब्लिकली जो है ये बोला जा रहा है तो आप जवाब दे दो, ठीक है, नहीं तो उस उस बातों से हट जाओ, नहीं तो कॉन्फिडेंटली थोड़ा सा बॉडी लैंग्वेज अगर आपकी चेंज होगी तो बढ़िया। And second point, ignore that person, best, the art of ignorance. ऐसा करो वो है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता। मान लो तुम्हारे साथ अगर कुछ ऐसा किसी के साथ हो रहा है, इग्नोर, ऐसा इग्नोर करो, वो है ही, ही नहीं। मैं ऐसी जलेगी ना, ऐसी जलेगी कि वो भूल नहीं पाएगा बंदा। अगला वैसे ही परेशान है। जो लोग ये सब करते हैं ना, वो वैसे उनका दिमाग थोड़ा खराब ही रहता है, पागल ही होता है, बहुत हद, हद से ज्यादा नेगेटिव होते हैं। तो नेगेटिव ह्यूमर एक बहुत ही डेंजरस चीज है। मजाक उड़ा रहे तो वापस दो, अगर नहीं दे पा रहे तो वहां से हट जाओ, और अगर नहीं हट पा रहे तो इग्नोर देम। ऐसा इग्नोर करो कि वो है ही नहीं तुम्हारे लिए, ठीक है ना। कितना बढ़िया खोसला का घोंसला में जब वो मजाक उड़ाया जा रहा है तो कहता आप चुप रहने का क्या लेंगे, ऐसे ही आराम से खलाओ, ठीक है ना। लेकिन हाँ, ये एक बहुत ही डेंजरस चीज होती है, लोगों को पता नहीं, बट भयानक मैनिपुलेट हो जाते हैं। जैसे मैं एक स्टूडेंट थी मेरी, वो बेचारी वो बहुत टैलेंटेड थी, एक्सट्रीमली टैलेंटेड, बट उसके जो रिश्तेदार थे एक पर्टिकुलर, उसकी कजन, उसका बहुत मजाक उड़ाता था, फोन करके उसको क्रिटिसाइज करता था, इंफीरियर फील करवाता था, नीचा फील करवाता था, और वो फील होती थी बेचारी। फिर जब हमने बताया कि भाई ऐसा नहीं है, ये गलत है, तब फिर उसने उसको कन्फ्रंट किया और आज उसकी सरकारी जॉब है। तो वही बता रहे हैं कि कई बार आपको जानबूझ के नीचा फील करवाया जाता ताकि हमसे आगे ना निकल जाए। तुमने कैसे कर लिया ये, भाई तुम, मैंने इसलिए कर दिया क्योंकि तुम नहीं कर पाए, तुम्हारी इतनी औकात नहीं है। तो इन चीजों को पहचानो, और कोई भी हो, कोई भी मतलब कोई भी, अगर आपको कोई क्रिटिसाइज करे, नीचा फील करवाए, कोई भी, तो बस दैट्स इट, आज के बाद मुझसे बात मत करना, क्योंकि खुश रहने का आपको अधिकार है। समझ रहे हो, ये चीज है। ओके, याद रखिएगा, स्पीक लेस, स्पीक लेस। कई बार क्या होता है कि आपको जबरदस्ती बातें करवाई जाती है, they may push you to speak, है ना। ओवर स्पीक नहीं करना, वो बहुत ओवर बातें नहीं करनी है। बातें करिए लेकिन उतने ही जितनी जरूरत हो। हंड्रेड परसेंट जरूरत है तो अस्सी परसेंट बोलिए और दो सौ परसेंट सुनिए कि आखिरकार बातें हो क्या रही हैं। जब आप पहले बोलते हो ना तो एक बेसलाइन जो है सेटअप हो जाती है। ऐसा नहीं है पहला, देखिए कॉन्फिडेंस होता है, एक कॉन्फिडेंस है तो बोलिए, नो डाउट। जैसे मैं पहले बोलता हूं अच्छा लगता है, लेकिन उतना ही बोलिए जितना जरूरी हो, हद से ज्यादा नहीं बोलिए। ओवर शेयर मत करिए कि सारी बातें जो है वो पहली मीटिंग में शेयर कर दी, वो आपके खिलाफ यूज होगी। इन, अगला इंसान जो है, स्पेशली अगर आप बिजनेस मीटिंग्स में हैं या अगर आप जॉब में हैं, तो अगला इंसान जो है वो आपकी वीकनेस भांप लेगा कि ये तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान में करिए। उसके बाद रेजिंग वॉइस, रेजिंग वॉइस, कुछ लोगों को आदत होती चिल्लाने की, कुछ लोग बहुत चिल्लाते हैं बिना बात के, ठीक है, इतना चिल्लाएंगे इतना चिल्लाएंगे, उनको लगता है कि ये ये एक एग्रेसिव Manipulation है, आप डर भी जाते हैं, डरिए नहीं, चिल्लाएं, फोन काट दीजिए। जो चिल्लाते हैं उनकी बात वैसे कोई सुनता नहीं है, ठीक है। चिल्लाएं आप, अपनी टोन एकदम बढ़िया, एकदम शांत, स्माइल करिए और उनको जवाब दीजिए, प्यार से दीजिए, चिल्लाने की जरूरत नहीं। और हद से ज्यादा अगर कोई इंसान सुन नहीं रहा है, वॉक अवे। कभी डिबेट में है ऐसी तो शांति से जवाब दीजिए, प्यार से जवाब दीजिए, अपने पॉइंट्स को रखिए, अपने आप वो धराशायी हो जाएगा। चिल्लाने की आपको जरूरत नहीं है, समझ रहे हैं? तो इसीलिए शांति से, प्यार से, raising voice is a sign of weakness, ठीक है ना। देन गैस लाइटिंग, अगेन ये एक बहुत ही खतरनाक Manipulation टेक्निक है, ठीक है ना। अब बेसिकली क्या होता है कि गैस लाइटिंग उन चीजों को याद दिलाई जाती है, मतलब आपको जबरदस्ती गिल्टी फील करवाया जाएगा उन इंसिडेंट जो कभी हुए ही नहीं, ठीक है ना, जो कभी इंसिडेंट हुए नहीं, आपको उन चीजों के बारे में बताया जाएगा। अक्सर जब आप किसी को कन्फ्रंट करते हो, कोई गलत करता है या अगर नहीं भी कर रहा है, वो इंसान आपको बोल रहा है, लड़ाई का मन है, तो ये चीजें आती हैं, उन चीजों के बारे में you know बोला जाता है। अगर कोई इंसिडेंट हुआ है तो वो उसको डिनाई करेंगे, ऐसा कभी हुआ ही नहीं, गलत है, झूठ है।
अगर जो चीज नहीं हुई है वो आपके ऊपर थोपा जाएगा, ठीक है। क्या करना है, छोड़ देना ऐसी कन्वर्सेशन को। जहाँ आपको लगे कि ये गलत डायरेक्शन में जा रहा है, उस कन्वर्सेशन को end that conversation immediately, immediately, समझ रहे हो, ये चीज है। सो ये जो नौ मैंने आपको रूल्स बताए, these are the psychology of Manipulation. तो थोड़ा सा इसको देखें, अपनी लाइफ में अप्लाई करें और कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको क्या लगता है। This is Siddhant Agnihotri signing off. और ये तो खाली एक परसेंट, इसका 99% हमने अपने कोर्स में बताया है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट और साइकोलॉजी के कोर्स है। Thank you so much.